मैं रीरी त्रिवेदी और मैं आज थोड़ा बहुत इंडिया की mental health challenges और इसमें खास तौर पे इंडिया की महीलाएं हैं, इनकी mental health challenges के बारे में बात करूँगी क्योंकि हमारे पास wellness space में बहुत सारी महीलाएं आती हैं अपने mental health के help के लिए तो पहले तो इंडिया में mental health का burden बहुत ही जादा बढ़ रहा है और WHO के हिसाब से 7 में से एक जन को इंडिया में mental health का problem है, मतलब प्रतिशद एक family में एक जन को तो mental health का challenge होगा ही होगा और इंडिया में जो आज mental health services providers हैं जैसे psychologist है, psychiatrist है, इनकी भी संख्या बहुत कम है और इंडिया में mental health के challenges बढ़ रहे हैं खास तोर पे महिलाओं में suicide का एक बहुत बड़ा problem आ रहा है 1990 और 2016 के बीच इंडिया में जो दुनिया के population का contribution जो इंडिया का होता है, 16-17% ही बड़ा, पर इंडिया का contribution महिलाओं के suicide में, global rates में 25% से 36.6% तक बड़ा है मतलब इंडिया में महिलाओं में suicide का एक बहुत बड़ा problem है और इसलिए हमें महिलाओं के mental health के बारे में जरूर बात करनी चाहिए हमारे wellness space में पिछले 3 साल में हमने बहुत ही महिनत करके जितने भी हमारे पास clients आये हैं उनके हमने detailed interviews, personalized interviews लेके उनकी history record की है करीबन 1500 clients की हमारे पास detailed history है उसमें से 1000 जितनी महिलाओं हैं और ये 1000 महिलाओं की हमने almost 30 अलग-अलग parameters से हमने assessments की हुई है हमारे पास जितनी महिलाओं आई है mental health के लिए उसमें 45% महिलाओं anxiety के साथ आई है और करीबन 56% महिलाओं depression के साथ आई है 57% महिलाओं शनात्महत्या का विचार किया है या attempt भी किया है और बहुत सारी महिलाओं इन में से eating disorders के साथ आती हैं उनको obesity weight का issues रहता है और relationship issues भी रहे हैं हर तीन में से एक महिला का childhood trauma score बहुत जादा है childhood trauma मतलब बच्पन के प्रतिकुल अनुभव पिछले 30 साल का research दुनिया भर में जो हुआ है बताता है कि बच्पन के प्रतिकुल अनुभव जो 0-18 साल के उमर में जो बच्पन में होते हैं उसका असर जिन्दगी भर तक रहता है और खास करके महिलाओं में जब बच्पन में उनका यौन शोशन होता है उनका फिजिकल अब्यूज होता है उनका भावनात्मक शोशन होता है जिसको हम emotional abuse और neglect बोलते हैं तो ये महिलाओं आत्महत्या के लिए ज्यादा vulnerable हो जाती हैं आत्महत्या की तरफ भी जा सकती है तो wellness space पे हमने बहुत सारा इसके उपर काम किया है childhood trauma के उपर बहुत सारा research किया है और publish भी किया है और हम लोग trauma के उपर बहुत सारा interventions भी करते हैं हम अलग-अलग techniques यूज करते हैं ताकि ये जो महिलाओं हमारे पास आती है इनकी हम मदद कर सके ज़्यादातर महिलाओं तब आती है जब वो खुद मा बनती है क्योंकि जब वो पहचानती है कि उनकी खुद की जो mental health issues है उनकी वज़े से उनके बच्चों पे impact पड़ती है उनकी parenting journey पे impact पड़ती है तो तब ये महिलाओं हमारे पास ज़्यादातर help के लिए आती है काफी young लड़कियां भी आती है बिकाज आजकल mental health के बारे में बहुत बाच्ची थो रही है तो हमारे पास 16, 18, 20, 25 साल की उमर की भी काफी young girls भी हमारे पास आ रही है हम लोग inner child integration work, reconsolidation of traumatic memory, hypnotherapy जैसी अलग-अलग psychotherapy techniques use करते हैं ताकि हम इनके जो trauma की files है body में उनको हम help कर सके, उनको override कर सके ज़्यादा तर ये महिला हैं जो हमारे पास आती है वो कई बार counselling भी ले चुकी होती है psychiatrist के पास भी जा चुकी होती है बट इन दोनों जगों में से उनको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा इसलिए वो अब psychotherapy techniques try करने आती है हम लोग इनका progress check करते हैं हर 4, 8 और 12 session के बाद हम track करते हैं कि इनको कितना फायदा हुआ के नहीं हुआ हम लोग जो psychotherapy techniques यूज करते हैं वो हम इनके जो problem है जैसे anxiety, depression, suicide, behavior, trauma ये problem के हम मूल कारण के उपर काम करते हैं ये जो हम problems देख रहे हैं हमारे हिसाब से ये problem जो बाहर दिखते हैं वो problem नहीं है पर इनके पीछे जो कारण है, जो root cause है वो problem है और जादा तर ये root cause होता है इनके बचपन के जो भी इन्होंने अनुभव किये हैं वो और हम इनी अनुभवों की फाइलों के उपर काम करते हैं इनको reconsolidate करने के लिए, इनको override करने के लिए और हमने देखा है कि इससे काफी फाइदा हुआ है बहुत सी महिलाओं के PTSD scores कम हो गए है इनके anxiety depression कम हो गई है और इनकी mental health सुधरी है ये research के बारे में मैं आगे videos में बताऊंगी और थोड़े बहुत case studies भी share करूंगी जहाँ पे हमने ऐसे काफी severe cases के साथ काम किया है और उनको फाइदा मिला है तो मैं यही कहना चाहूंगी कि महिलाओं की mental health के बारे में हमें बात करना बहुत ज़रूरी है अगर हमारे देश में हमें महिलाओं का contribution चाहिए अगर महिलाओं को ज़्यादा workforce में include करना है तो इनकी mental health पे भी ध्यान देना बहुत ज़रूरी है हाला की reality यह है कि ज़्यादा तर महिला हैं हमारे पास mental health के लिए आती है पुरुष तो आते ही नहीं है तो पुरुषों में भी mental health का problem है पर पुरुष हैं वो mental health की help के लिए भी नहीं आते अच्छी बात यह है कि महिलाओं तो आती है इसलिए हमारे पास जो data है उसमें 75% महिलाओं का data है पुरुषों का बहुत कम है तो मैं मानती हूँ कि हमारे देश में mental health के बारे में conversations होनी चाहिए इसके बारे में बातचीत करना भी normalize होना चाहिए और मेरी ये channel के द्वारा मैं इसके बारे में जरूर बात करूँगी और mental health के challenges के बारे में बात करूँगी और ऐसे लोगों को भी बुलाओंगी जिन्होंने mental health के उपर काम किया है और उसमें से बाहर निकले हैं तो आपको ये video कैसा लगा और आपके इसके बारे में जो भी विचार है वो comments में जरूर लिखेगा